नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के हूँ मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया गया पाइलोरूट क्रीम। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूँगा पाइलोरूट क्रीम के बारे में, जो कि एक एलोपैथिक मेडिसिन के अंतर्गत आता है। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं बात कर रहा हूँ पाइलोरूट क्रीम की। मैनकाइंड कंपनी द्वारा इसकी मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, बनाया जाता है। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं इसके कंपोजिशन पर, जेनरिक फार्मूले पर कि क्या कंपोजिशन दिया गया है, क्या कॉम्बिनेशन है इस क्रीम के अंदर। तो इसमें दिया गया है ट्रोक्सेरुटिन और साथ ही कैल्शियम डोबेसिलेट, जिंक है, फिनाइलेफ्रिन है, लिग्नोकेन है, हाइड्रोकॉर्टिसोन है। तो ये सब क्या करते हैं, हाइड्रोकॉर्टिसोन एक कार्टिकोस्टेरॉइड ड्रग है, एक स्टेरॉइड ड्रग है जो कि सूजन और लालिमा को कम करता है। जहाँ पर प्रभावित क्षेत्र रहता है उस स्थान पर सूजन और लालिमा को कम कर देता है। साथ ही लिग्नोकेन क्या करता है, एक एनेस्थीसिया के रूप में काम करता है, जो दर्द और सूजन, सॉरी दर्द जो रहता है उस दर्द को जहाँ पर भी इस क्रीम का इस्तेमाल किया जाता है वहाँ उस स्थान के दर्द को ये गायब कर देता है। धीरे धीरे वहाँ पर का सेंसेशन जो रहता है, सेंसरी आर्गन को ब्लॉक कर देता है, जिससे कि सेंसेशन दर्द महसूस नहीं होता है, तो दर्द को धीरे ख़त्म कर देता है। फिनाइलेफ्रिन क्या करता है कि जो नसें जो रहती हैं और उनमें ब्लड क्लॉटिंग हो जाती है, तो उस ब्लड क्लॉटिंग को, उस थक्का जो जम जाता है उसको जमने नहीं देता है और उस सूजन को ख़त्म कर देता है। तो ये सारे काम रहते हैं इस ट्यूब के। तो ये मुख्य रूप से जो पाइल्स के पेशेंट्स जो रहते हैं, जिनको बवासीर की शिकायत रहती है, तो उन लोगों के लिए ये यूज़फुल प्रोडक्ट है। तो पाइल्स जो विशेषकर दो रूप, दो प्रकार की होती है। एक तो जिसमें जो मलद्वार होता है उसके आसपास स्वेलिंग आ जाती है, जिसकी वजह से बैठने में, छींकने में, खांसने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है और साथ ही जो है मल त्यागने में बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो एक तो इस टाइप की पाइल्स रहती है। दूसरा क्या रहता है कि पाइल्स में दर्द के साथ साथ बहुत ज़्यादा ब्लड आता है, खून आता है, तो उसको ब्लीडिंग पाइल्स बोलते हैं। तो ये जो है क्रीम दोनों प्रकार की पाइल्स में उपयोगी है। तो इसको जो है क्या करना है कि इस क्रीम को प्रभावित क्षेत्र में लगाया जाता है, मलद्वार में इसको लगाया जाता है, जिससे कि ये उस स्थान पर जो सूजन है, लालिमा है, इचिंग हो रही है, खुजली हो रही है, उसको ख़त्म कर देता है, दर्द को कम कर देता है। और साथ ही मल अगर बहुत ज़्यादा टाइट हो रहा है तो उसके लिए आपको जो है कोई ना कोई लेक्सेटिव लेना पड़ेगा। लेक्सेटिव सिरप ले सकते हैं या टेबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे कि मल जो है पतला हो जाए और आसानी से आपको त्यागने में कोई दिक्कत ना हो। और साथ ही होता क्या है कि आ, इस कंडीशन में जब जिनको पाइल्स की प्रॉब्लम रहती है तो आ, पेट साफ़ नहीं होता है और लेटरिन जाने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है और क्या होता है फिर आलस कर जाते हैं कि लेटरिन जाएंगे तो बहुत ज़्यादा दर्द होगा तो इसलिए नहीं जाएंगे। तो ऐसा नहीं करना है कि जितने बार भी आपको महसूस हो लगे तो उतने बार आप जो है लेटरिन ज़रूर जाएँ, जिससे कि पेट साफ़ रहे। और सबसे ज़्यादा फाइबर युक्त भोजन का इस्तेमाल करें, तली हुई चीज़ें ना लें और साथ ही हरी सब्जियों को और सलाद को अपने खाने में बढ़ाएं, तो जिससे कि क्या होगा कि आपका पेट सही रहेगा, तो ये सारी दिक्कतें जो रहती हैं पाइल्स की वो ख़त्म हो जाएंगी। दूसरा ये है कि, कि जब पाइल्स की प्रॉब्लम रहती है तो कब्ज़ की शिकायत एक अहम रोल निभाती है, मुख्य भूमिका निभाती है, क्योंकि जब पाइ कब्ज़ की शिकायत ज़्यादा दिनों से बनी रहती है तब क्या होता है कि तभी जो है पाइल्स का पाइल्स उत्पन्न होती है। तो इसलिए ये चीज़ ध्यान रखें कि अपने पेट को साफ़ रखें और साथ ही सुपाच्य भोजन, हल्का भोजन और फलों को, मौसमी फलों को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, जिससे कि आपकी समस्या जल्दी से जल्दी सही हो सके। अब बात कर लेते हैं इसको यूज़ कैसे करना है। इसको अपने हाथ से नहीं लगाना है और प्रभावित क्षेत्र को पहले तो साफ़ कपड़े से साफ़ करें, कहने का मतलब सुखा लें स्किन को, त्वचा को सुखा लें। उसके बाद में इसको, इस ट्यूब को इस नोज़ल के थ्रू इसमें यहाँ पे इसको लगा लेना है, कस लेना है। उसके बाद में इसको जो है डायरेक्टली इस तरीके से लगा के नीचे से दबाएंगे इसको इस तरीके से और आराम से जो है मल द्वार के चारों तरफ इसको लगा लेंगे। जब भी आप फ्रेश होने जाएं उसके बाद में इसको सुबह और शाम या जितने बार जाएं उतने बार इसको इस्तेमाल करेंगे तो क्या होगा कि ये सूजन को कम कर देगा वहाँ, और ब्लड अगर आ रहा है तो उस ब्लड खून जो आ रहा है उस खून को भी धीरे धीरे करके रोक देगा। तो ये जो है इसके यूज़ रहते हैं। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो अगर इसको आपको लगाने के बाद में इचिंग महसूस हो रही है, खुजली महसूस हो रही है, लालिमा अगर हो रही है तो ये जो है अस्थाई दुष्प्रभाव हो सकते हैं जो कि धीरे धीरे करके अपने आप स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं। तो इसलिए कोई ज़्यादा खास टेंशन वाली बात नहीं रहती है। अब बात कर लेते हैं प्राइस रेंज की, तो ये जो है आपको मार्केट में एक सौ पैंतीस रुपये की कीमत में आपको आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा या फिर इसको आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों यही था आज का मेरा वीडियो। मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और साथ ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।